नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। अब समय है एशिया की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर रुख करते हुए आपको बता दें, म्यांमार में चल रहे गृह युद्ध के बीच चीन की सरकार एक्शन में आ गई है। म्यांमार की सेना ने विद्रोही गठबंधन थ्री ब्रदरहुड अलायंस के साथ बातचीत की है। इस बातचीत में चीन ने मध्यस्थ की भूमिका निभाई है। म्यांमार में यह बातचीत तब शुरू हुई है जब विद्रोहियों और सेना के बीच भीषण लड़ाई चल रही है और देश के टुकड़ों में बंटने का खतरा पैदा हुआ है। चीन की सीमा पर म्यांमार की सेना के बम गिराने के बाद पीएलए ने अपनी तोपों को तैनात किया है। सिर्फ यही नहीं, बल्कि म्यांमार से भारतीय सीमा को जोड़ने वाले एक रास्ते पर भी विद्रोहियों ने कब्जा कर लिया है। अगली खबर की ओर आपको लेकर चलते हैं। बता दें, गाजा के स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक इजराइल हमास के युद्ध के कारण गाजा में 18,400 से अधिक लोग मारे गए हैं। इसमें ज्यादातर महिलाएं और बच्चे शामिल हैं। इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र का अनुमान है कि गाजा के 24 लाख लोगों में से 19 लाख लोग युद्ध के कारण विस्थापित हो चुके हैं। वहीं युद्ध के बीच हमास प्रमुख इस्माइल हनिये ने कहा, इजरायली हमले को रोकने के लिए हम किसी भी विचार और पहल पर चर्चा करने के लिए तैयार हैं। यह वेस्ट बैंक और गाजा पट्टी दोनों में फलस्तीन के लोगों को वापस अपने घरों में जाने के लिए दरवाजा खोल सकता है। अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। बीते कुछ दिनों से अफगानिस्तान के आकाश में कुछ पाकिस्तान ड्रोन दिखने की कई घटनाएं सामने आई हैं। अफगानिस्तान के आकाश में उड़ने वाले ड्रोन्स को लेकर तालिबानी सरकार ने पाकिस्तान से शिकायत दर्ज की है। बताया जा रहा है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच खराब हो रहे रिश्तों के चलते आपस में तकरार बढ़ रही है। वहीं खुफिया एजेंसियों के सूत्रों का कहना है कि जिन ड्रोन्स का इस्तेमाल पाकिस्तान अफगानिस्तान के बॉर्डर पर कर रहा है, ठीक वही ड्रोन्स पाकिस्तान भारत में पंजाब और राजस्थान के बॉर्डर पर तस्करी में इस्तेमाल करता है। ये वही ड्रोन्स हैं जो चीन पाकिस्तान को मुहैया कराता है। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए बता दें कि जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने के संसद के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट ने मोहर लगाई है, जिसे लेकर पाकिस्तान के बाद अब चीन की भी प्रतिक्रिया सामने आई है। चीन ने तो हिमाकत दिखाते हुए लद्दाख पर ही दावा कर दिया है। चीन ने कहा कि वह सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नहीं मानता जिसने जम्मू कश्मीर के पुनर्गठन को मंजूरी दी है। यह लगातार दूसरा मौका है जब चीन ने सुप्रीम कोर्ट के निर्णय पर प्रतिक्रिया दी है। चीनी विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता माओ निंग ने कहा कि चीन ने कभी भी भारत की तरफ से एकतरफा और अवैध तौर पर बनाई गई यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख को मान्यता नहीं दी है। आपको बता दें कि इससे पहले चीन ने कहा था कि जम्मू कश्मीर का मसला बातचीत से सुलझाना चाहिए। इस मामले पर भारत और पाकिस्तान को बात करनी चाहिए। आखिरी खबर की ओर रुख करते हैं। बता दें, पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान को तोशाखाना भ्रष्टाचार केस में बड़ा झटका लगा है। पाकिस्तान की एक भ्रष्टाचार निरोधक अदालत ने तोशाखाना भ्रष्टाचार मामले में जेल में बंद पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान की गिरफ्तारी पूर्व जमानत याचिका बुधवार को खारिज कर दी है। दरअसल तोशाखाना मामला इस आरोप पर आधारित है कि इकहत्तर वर्षीय पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान ने तोशाखाना नियमों का उल्लंघन किया। तोशाखाना वह जगह है जहां विदेशी नेताओं द्वारा पाकिस्तानी शीर्ष नेताओं को उनकी यात्राओं के दौरान उपहार में दिए गए सभी उपहार रखे जाते हैं। एशिया की ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia. धन्यवाद।